नमस्कार दोस्तों, मैं Prithvi Rastogi आपका स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel THE AUTRING पर। प्रधानमंत्री मोदी जी ने आज दिल्ली से देहरादून economic corridor का शिलान्यास किया। इसके बनने से ये दूरी छः घंटे की जगह ढाई घंटे में पूरी की जा सकेगी। इससे उत्तर प्रदेश, Uttarakhand के साथ इस रूट पर चलने वाले सभी यात्रियों को इसका लाभ मिलेगा। अठारह हजार करोड़ रुपए की योजनाओं की सौगात बनेगा Delhi-Dehradun आर्थिक गलियारा। चुनाव से पहले पीएम मोदी की यात्रा। Uttarakhand चुनाव से पहले प्रधानमंत्री मोदी आज देवभूमि Uttarakhand के दौरे पर गए। Uttarakhand की राजधानी देहरादून में उन्होंने अठारह हजार करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। पीएम मोदी ने इस दौरान एक सभा को संबोधित करते हुए कहा कि केंद्र की सरकार ने पाँच साल में Uttarakhand के लिए एक लाख करोड़ रुपए की योजनाएँ स्वीकृत की हैं। उन्होंने कहा कि जो लोग ये पूछते थे कि Uttarakhand में डबल इंजन की सरकार क्या कर रही है, वे आज देख सकते हैं कि डबल इंजन की सरकार में Uttarakhand की तस्वीर कैसे बदल रही है। कहाँ दो सौ अट्ठासी किलोमीटर सड़क, कहाँ दो हज़ार। प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा, साल 2007 से साल 2014 के बीच जो केंद्र की सरकार थी, उसने सात साल में Uttarakhand में केवल दो सौ अट्ठासी किलोमीटर नेशनल हाईवे बनाए, जबकि हमारी सरकार ने अपने सात साल में Uttarakhand में 2000 किलोमीटर से अधिक लंबाई के नेशनल हाईवे का निर्माण किया। पीएम मोदी ने कहा कि हमारे पहाड़ हमारी संस्कृति, आस्था के गढ़ तो हैं ही, ये हमारे देश की सुरक्षा के भी किले हैं। पहाड़ों में रहने वाले का जीवन सुगम बनाना देश की सर्वोच्च प्राथमिकताओं में से एक है। दुर्भाग्य से दशकों तक जो सरकार में रहे, उनकी नीति रणनीति में दूर दूर तक ये चिंतन कहीं था ही नहीं। केंद्र सरकार ने इसके लिए दो हज़ार पचानवे करोड़ रुपए की राशि मंजूर कर दी है। छः लेन एक्सेस कंट्रोल्ड इस हाईवे को दिल्ली से उत्तर प्रदेश और Uttarakhand की सीमाओं में बनाना है, जो भारतमाला परियोजना का हिस्सा है। केंद्र ने इस एक्सप्रेसवे से Haridwar को कनेक्ट करने के लिए छः लेन रोड के निर्माण हेतु राशि स्वीकृत की है। यह एक्सप्रेसवे कई मायनों में खास रहेगा और खासकर Uttarakhand आने या जाने वाले यात्रियों के लिए यह किसी सपने के सच होने जैसा होगा, क्योंकि दिल्ली से देहरादून की दूरी इससे करीब दो घंटे तक, चार घंटे तक कम हो जाएगी।
अब जानते हैं कि कितना खास है ये एक्सप्रेसवे। दिल्ली से देहरादून के बीच की 235 किलोमीटर की दूरी इस हाईवे से 210 किलोमीटर रह जाएगी, लेकिन ये इतना तेज होगा कि सफ़र में समय साढ़े छः घंटे के बजाय ढाई घंटे ही लगेगा। इस रास्ते पर 25 किलोमीटर की एलिवेटेड रोड होगी और 14 सुरंगों और छः लेन रास्ता साफ जंगलों के हसीन नज़ारों के बीच से होकर गुजरेगा। इस पूरे एक्सप्रेसवे को इस तरह डिज़ाइन किया जाएगा कि ये यहाँ वाहनों की कम से कम रफ्तार 100 किलोमीटर प्रति घंटा रहे। इस एक्सप्रेसवे पर वन जीवियों की सुरक्षा के लिए के लिहाज से 12 किमी की एलिवेटेड रोड बनाई जा रही है, जो देश में पहली बार हो रहा है। धन्यवाद।